Hello everyone, welcome to KV teachers guild. तो बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे कक्षा तीन हिंदी अर्धवार्षिक परीक्षा का एक प्रश्न पत्र, जो कि KENDRIYA VIDYALAYA के बच्चों के लिए है। तो सबसे पहले भाग अ में पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए पठित अनुच्छेद को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पठित अर्थात ये आपकी पाठ्य पुस्तक का एक पैराग्राफ है, इसको पढ़ना है और इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। एक थी बुढ़िया, उसका एक पोता था। पोता रोज रात में सोने से पहले दादी से कहानी सुनता। दादी रोज उसे तरह तरह की कहानियां सुनाती। एक दिन गांव में मूसलाधार बारिश हुई। ऐसी बारिश पहले कभी नहीं हुई थी। सारा गांव बारिश से परेशान था। बुढ़िया की झोपड़ी में पानी जगह जगह से टपक रहा था। टिप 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 टिप। ये टिप टिप का जो पार्ट है उसका पैराग्राफ अभी प्रश्न देखते हैं। पोता किससे कहानी किससे कहानी सुनता था? तो पोता किससे की जगह आप लिखेंगे दादी से कहानी सुनता था। आगे है, एक दिन गांव में क्या हुई? एक दिन गांव में मूसलाधार बारिश हुई। तीसरा प्रश्न है, सारा गांव किससे परेशान था? सारा गांव बारिश से परेशान था। आगे है चौथा प्रश्न, बुढ़िया के झोपड़ी में क्या टपक रहा था? सो बुढ़िया की झोपड़ी में पानी टपक रहा था। इस अनुच्छेद, यह अनुच्छेद किस पाठ से लिया गया है? सो यह अनुच्छेद टिप टिपवा पाठ से लिया गया है। अनुच्छेद से ढूंढकर शब्दार्थ लिखो, स्थान का और वर्षा का। वर्षा के लिए शब्द आया है बारिश और स्थान के लिए स्थान के लिए है जगह। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद से ढूंढकर लिंग बदलो। बूढ़ा, बुढ़िया, पोता, सॉरी, पोती, पोता। आगे है अनुच्छेद से ढूंढकर विलोम शब्द लिखो। दिन, रात, शहर, गांव। अनुच्छेद से ढूंढकर वाक्य पूरा करो। दादी रोज उसे तरह तरह की खाली जगह सुनाती थी। सो दादी रोज उसे तरह तरह की कहानियां सुनाती थी। अनुच्छेद से ढूंढकर दो ऊ की मात्रा वाले शब्द लिखो। हुई, यहाँ पर हा में छोटे ऊ की मात्रा है, और सुनाती, सा में भी छोटे ऊ की मात्रा है। अभी दूसरा प्रश्न है, नीचे दिए गए अपठित अनुच्छेद को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अपठित अर्थात ये जो पैराग्राफ है ये आपकी पाठ्य पुस्तक से नहीं होगा, इसको पढ़ना है और इस पर आधारित प्रश्न दस प्रश्न होंगे, उनको उनके उत्तर देने हैं। एक छोटी एक छोटे शहर में एक व्यापारी रहता था। व्यापारी के पास एक गधा और एक घोड़ा था। वह रोज दोनों की पीठ पर अपना सामान लादता और बेचने के लिए बाजार ले जाता। एक दिन व्यापारी के पास ले जाने के लिए थोड़ा ही सामान था, इसीलिए उसने सारे सामान को एक साथ बांधकर उसका गट्ठर बना लिया। फिर उसने यह गट्ठर गधे की पीठ पर लाद दिया। गधे को अपनी पीठ पर लदे बोझ के कारण थकावट महसूस हुई। प्रश्न है, छोटे छोटे शहर में कौन रहता था? तो छोटे शहर में एक व्यापारी रहता था। कौन की जगह हम लिखेंगे? छोटे शहर में एक व्यापारी रहता था। व्यापारी के पास क्या क्या था? व्यापारी के पास एक गधा और एक घोड़ा था। व्यापारी के पास एक गधा और एक घोड़ा था। आगे है, व्यापारी सामान को क्यों बाजार ले जाता था? व्यापारी सामान को बेचने के लिए बाजार ले जाता था। क्यों की जगह लिखेंगे बेचने के लिए। आगे है, गधे को क्या महसूस हुई? गधे को थकावट महसूस हुई। अनुच्छेद को एक उचित अनुच्छेद के लिए या अनुच्छेद का एक उचित शीर्षक लिखिए। शीर्षक हो सकता है व्यापारी, गधा और घोड़ा।
आगे है अनुच्छेद से ढूंढकर इन शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। बड़ा, छोटा और छोटा का होगा बड़ा। आगे अनुच्छेद से ढूंढकर दो काम वाले शब्द लिखो। सो काम वाले शब्द हो जाएंगे बेचना, लादना, रहना, थकना। अगला प्रश्न है, दो पालतू जानवरों के नाम लिखो जो आपके पैराग्राफ में आए हैं, गधा और घोड़ा। आखिरी प्रश्न है, अनुच्छेद से दो बड़ी ई की मात्रा वाले शब्द लिखो। सो व्यापारी एक ही है, व्यापारी, दिन, पीठ। आगे है निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। शब्दार्थ लिखो, तनिक अर्थात थोड़ा, हिम्मत, साहस। तुक वाले शब्द लिखो, सुनाऊं, बुलाऊं, आओ, जाओ। समान अर्थ लिखो, चांद, चंद्रमा, शरीर, तन। नेक्स्ट है वचन बदलो, लड़का, लड़के, घोड़ा, घोड़े। लिंग बदलो, गाय, बैल, शेर, शेरनी। विलोम शब्द लिखो, हार, जीत, आज, कल। दो नाम वाले शब्द लिखो, किसी का भी नाम आप लिख सकते हैं, किसी जानवर का नाम, जगह का नाम, नदी का नाम, गंगा, ताजमहल। दो काम वाले शब्द, पढ़ना, खेलना। दो नुक्ते वाले शब्द लिखो, कमजोर, यहाँ पे ज के नीचे यहाँ पर नुक्ता आएगा, देन तूफान, फा के नीचे। नेक्स्ट इज मुहावरे का अर्थ लिखो, आग बबूला होना, बहुत गुस्सा होना। वाक्य में प्रयोग करो, पानी, हमें पानी बर्बाद नहीं करना चाहिए।
नेक्स्ट है पर्यायवाची शब्द लिखो, जल, पानी, नीर, सूरज, सूर्य, भानु। सर्वनाम शब्द लिखो, कोई भी दो, वह, मैं। आ की मात्रा लगाओ, आम, दाम। क्रिया शब्द पर रेखा खींचो। राम स्कूल जाता है तो काम है यहाँ पर जाना। मोर नाचता है, नाचना। आगे है अर्थपूर्ण शब्द लिखो, न, म, स, आ। आ, स, मान, आसमान। ये, पा, उ। उपाय। सही शब्द पर गोला करो, चिढ़ाते या फिर चिढ़ाते। चिढ़ाते सही है। मिश्री या फिर मिश्री मिश्री सही है। सही अक्षर चुनकर लिखो, आ, वा, आवाज़ या फिर आवाज़ आवाज़। नेक्स्ट है झ, झकड़ा या फिर झगड़ा झगड़ा, ग। जोड़कर लिखो जंगली प्लस जानवर, ये होगा जंगली जानवर। रसोई घर। अक्षर जाल से ढूंढकर जानवरों के नाम लिखो। शेर, लोमड़ी, भालू और बाघ। नेक्स्ट है ब अक्षर से शुरू होने वाले शब्द लिखो। बाघ और बकरी। शुद्ध करो हिस्सा, वर्तनी सही करनी है। कचहरी कचहरी। चंद्र बिंदु लगाकर लिखो चाँद, मूछ। सही क्रम में लिखो कक्षा मैं तीसरी पढ़ता में हूँ, मैं कक्षा तीसरी में पढ़ता हूँ। अनुनासिक शब्द लिखो ऊंट और धुआँ, गांव। अनुस्वार शब्द लिखो। गंगा, डंडा, अंडा। एक की मात्रा वाले शब्द लिखो। ए, रेखा, देखना। चित्र देखकर लिखो। चित्र कहाँ है? मिसप्रिंट है। नेक्स्ट है वर्णमाला के अनुसार क्रम में लिखो। सो वर्णमाला में सबसे पहले क आता है, सबसे पहले होगा कमल। क, ख, ग, घ, च, छ, ज, उसके बाद ज, जल। और फिर पल और मछली में प, फ, ब, भ, म, तो पहले प आता है फिर म आता है मछली। अक्षर से शब्द बनाओ। हम ली, अच्छा इन सभी अक्षरों से शब्द बनाने हैं। ह से हल, म से मछली, ली से आ, लीला, क से कमल, प से पतंग, ख से खरगोश। नेक्स्ट है च से चम्मच, ग से गमला, श से आ, शेर, फ से फल, ब से बकरी और ज से जगह, जहाज। नेक्स्ट, अब ये भाग ब है, यहाँ से यहाँ पर आपकी पाठ्य पुस्तक से प्रश्न है। मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं, मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूंछ बढ़ाऊं। ये पंक्तियां किस कविता से ली गई है? कविता का नाम है मन करता है। आगे है, इस कविता में कवि क्या क्या बनना चाहता है? इस कविता में कवि बाबा बनना चाहता है और पापा बनना चाहता है। नेक्स्ट है, संसार में धूप कौन फैलाता है? संसार में धूप इसमें नहीं दिया लेकिन उसमें है, सूरज फैलाता है, आपकी कविता में है। कोयल को क्या क्या नाम से बुलाते हैं? कक्कू। किसान कहाँ रहता था? उसकी बीवी का क्या नाम था? तो उसकी बीवी का नाम था बित्तो और किसान गांव में रहता था। कहाँ की जगह आप लिखेंगे गांव में। उसकी बीवी का नाम बित्तो था।
मक्खी शेर के पास क्या करने लगी? मक्खी शेर के पास भिन्न भिन्न करने लगी। नेक्स्ट है, कोई चार पालतू जानवरों के नाम लिखिए। गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा। अम्मा झाड़ू को पकड़े कहाँ पहुँच गई? अम्मा झाड़ू को पकड़े चाँद पर पहुँच गई। चांदनी फैलाने वाले का क्या नाम है? चांदनी फैलाने वाले का नाम चाँद है। आगे है, घर की सफ़ाई के लिए किन किन चीज़ों का इस्तेमाल होता है? घर की सफ़ाई के लिए पानी, झाड़ू और कपड़ा आदि का इस्तेमाल होता है। आगे है, शेर के बारे में दो वाक्य लिखो। तो शेर एक जंगली जानवर है। शेर मांसाहारी होता है या फिर शेर को जंगल का राजा भी कहते हैं। अभी तीसरा भाग, पहला प्रश्न है, छुट्टी मांगने हेतु अपने अध्यापक जी के नाम एक पत्र लिखो। तो सबसे पहले सबसे ऊपर आप लिखेंगे सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय, अपने विद्यालय का नाम KENDRIYA VIDYALAYA. जिस दिन आप पत्र लिख रहे हैं उसकी डेट एक लाइन छोड़कर एक सितंबर 2022। फिर विषय, विषय है अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र या अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। श्रीमान, अब नीचे से लिखना शुरू करेंगे। सविनय निवेदन यह है कि मैं अपना नाम लिखेंगे, कक्षा आपके विद्यालय में, आपकी विद्या, आपके विद्यालय की कक्षा तीसरी, मान लीजिए आप थर्ड ए में हैं, तीसरी अ का छात्र या फिर छात्रा हूँ। मुझे कल रात से तेज़ बुखार है डॉक्टर ने मुझे दो दिन आराम करने के लिए कहा है, अतः मुझे दो दिन का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। फिर नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे, मैं आपका आभारी रहूँगा। नीचे आपका आज्ञाकारी शिष्य, मैं आपका आभारी रहूँगा। नीचे आपका नाम, जो भी नाम है, और कक्षा। ठीक, नेक्स्ट, कोयल के बारे में पांच वाक्य लिखो। कोयल काली होती है, यह पेड़ों पर रहती है, कोयल फल व कीड़े आदि खाती है। और दो जो मेन पॉइंट्स हैं कि कोयल की आवाज़ बहुत मीठी होती है और ये अपना घोंसला स्वयं नहीं बनाती, ये अपने अंडे कौवे के घोंसले में देती हैं।
अगला प्रश्न है चित्र के बारे में। अच्छा, इसी के और में है, आप कोयल के बारे में पांच वाक्य भी लिख सकते हैं या फिर इस चित्र के बारे में पांच वाक्य भी लिख सकते हैं। जो भी जानवर इसमें आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे बकरी घास खा रही है, घोड़ा हिन हिना रहा है, इस तरीके से फाइव सेंटेंसेस आप लिख देंगे बस। ये था आपका प्रश्न पत्र। Thank you so much for watching.